जानिए क्यों आखिरी दौर में मैदान छोड़ भागे अखिलेश यादव। जी हाँ, आखिरी दौर की चुनावी प्रचार में अखिलेश यादव दुम दबाकर भाग गए। ऐसा कहा जा रहा है कि आजमगढ़ में आखिरी दौर का चुनाव प्रचार करने के लिए डीएम से जो परमिशन ली जाती है, सीधे सीधे खारिज करवाकर अखिलेश यादव ने वहां प्रचार प्रसार नहीं किया। जी हाँ, अखिलेश यादव शायद समझ चुके हैं कि अब उनका कोई भी पैतरा काम नहीं आने वाला है और इस बात की पुष्टि खुद DINESH LAL YADAV निरहुआ ने की है। हाल ही में एक फेमस चैनल को दिए इंटरव्यू में DINESH LAL YADAV निरहुआ ने कहा कि आज आखिरी दौर का चुनाव प्रचार है और अखिलेश यादव मैदान छोड़कर भाग चुके हैं। उन्होंने अपना चुनाव प्रचार भी आखिरी दौर का नहीं किया और जबकि मैं जनता के बीच हूँ, क्योंकि जनता उन्हें समझ रही है, जनता जान रही है, उन्हें मोदी को प्रधानमंत्री बनाना है, न कि गठबंधन में बनी हुई सरकार को। इस इंटरव्यू में DINESH LAL YADAV निरहुआ ने कह दिया कि वो आजमगढ़ में रह के काम भी करेंगे और साथ ही साथ फिल्में भी करेंगे। जी हाँ, वो फिल्में भी करेंगे और अपने कर्तव्यों का निर्वाह भी करेंगे। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि जीतने के बाद अपनी बातों पर कितने खरे उतरते हैं DINESH LAL YADAV निरहुआ। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।